नमस्ते दोस्तों, मेरे किचन की दुनिया Desi Flavours by Arushi में आपका स्वागत है। आपने तो पनीर चिली, चिकन चिली बहुत खाई है, लेकिन आज मैं सोया चिली की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आया। तो रेसिपी ध्यान से देखिएगा और रेसिपी देखने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके लिए हमें क्या करना है, पानी थोड़ा गर्म कर लेना है। गर्म पानी में हम इस तरीके से सोया चंक्स को डाल देंगे। थोड़ी देर बाद से इसको अच्छे से निचोड़ के पानी निकाल के इसको साइड करके रख लेंगे। अब चलिए हम इसको मैरिनेट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए कॉर्नफ्लावर। सबसे पहले हम इसमें कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर डालने के बाद से इसमें हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ले लेना है। उसको डालने के बाद से इसमें हम हल्का सा नमक यूज़ करेंगे। नमक डालने के बाद से सभी के साथ हम अच्छे से सोया चंक्स को क्या करेंगे, मिला लेंगे। कहने का मतलब हम मैरिनेट कर लेंगे। मैरिनेट करके हम इसको साइड में रख देंगे। अब चलिए इसमें हमें कुछ वेजिटेबल्स चाहिए। वेजिटेबल्स में क्या चाहिए और किस तरीके का कट चाहिए वेजिटेबल्स का, वो भी देख लीजिए। जिस तरीके से हम लोग चिल्ली पनीर में प्याज, कैप्सिकम को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं, वैसे ही आपको इस तरीके से स्क्वायर साइज में सभी को काट लेना है। साथ में मैंने टमाटर भी काटा है और थोड़ा सा बारीक काट के लहसुन और अदरक भी रख लेना है। इसके अलावा इसमें एक सॉस चाहिए, तो चलिए उसको भी हम बना लेते हैं। इसमें हम दो चम्मच टोमेटो केचप लेंगे, साथ में हम हल्का सा सोया सॉस लेंगे। अगर ज़्यादा सोया सॉस लीजिएगा तो कलर तो अच्छा आएगा, लेकिन टेस्ट में उतना अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए सोया सॉस कम ही लें। इसके बाद से इसमें हमें क्या करना है, एक चम्मच ये रहा रेड चिली सॉस ले लेना है। अब तीनों सॉस को इस तरीके से चम्मच के सहारे हमें अच्छे से मिला लेना है और हमारा सॉस बनके रेडी हो चुका है। अब चलिए हम गैस के पास चलते हैं। गैस पे हमें तेल अच्छे से गर्म कर लेना। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें हमें क्या करना है, सोया चंक्स को फ्राई कर लेना है। तो इसी तरीके से आप इसको फ्राई कीजिए, जलने नहीं दीजिएगा, बीच-बीच में इस तरीके से चलाते रहिएगा और थोड़ी ही देर में देखिएगा क्या होगा, इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। आप क्या कीजिएगा, इसको हल्के हाथों से उलट-पुलट करके अच्छे से फ्राई कर लीजिएगा। ये देखिए फ्राई हो चुका है। अब इन सबको हम इस तरीके से साइड में निकाल के रख लेंगे और बाकी के जो सोया चंक्स है उसको भी हमें क्या करना है, इसी तेल में फ्राई करके रख लेना है। तो इसी कलर में आप उसको फ्राई कीजिए। तो ये सब फ्राई हो जाने के बाद हम इसको साइड में रख देंगे। अब ये जो तेल बचा है इसी में हम सबसे पहले बारीक कटा हुआ अदरक और लहसुन को डाल देना है। अदरक लहसुन डालने के साथ साथ इसमें हम क्या करेंगे, कैप्सिकम और प्याज इसको डालेंगे। तो पहले हम प्याज को डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने प्याज को डाल दिया है। प्याज डालने के बाद से 20 सेकेंड पूरे हो जाने के बाद से इसमें आप कैप्सिकम ऐड कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने प्याज को डाल के 20 सेकेंड तक फ्राई किया है। 20 सेकेंड पूरे हो जाने के बाद से यहाँ पे मैंने इसमें क्या किया है, कैप्सिकम को भी ऐड कर दिया है। तो चलिए कैप्सिकम को ऐड कर लीजिए। कैप्सिकम डालने के बाद से फिर से हम इसको 30 टू 40 सेकेंड तक फ्राई करेंगे। 40 सेकेंड्स पूरे हो जाने के बाद से इसमें हमें हल्का सा अदरक लहसुन का पेस्ट ले लेना है। तो यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसको अच्छे से हम सभी के साथ मिक्स करें।
अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ले लेंगे, हल्का सा ही नमक यूज़ करें। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा नमक ले लिया है। ड्राई बना रही हूँ इसीलिए यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर का ग्रेवी नहीं डाला है। अगर आपको ग्रेवी वाला चाहिए तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर पाउडर में पानी डाल के उसको मिक्स करके आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाला है क्योंकि मुझे ड्राई बनाना है। अब इसमें हमें क्या करना है, सॉस को, जो सॉस हमने तैयार किया है उसको और साथ में टमाटर को भी डाल के फिर से हम इन्हें एक मिनट तक फ्राई करेंगे। एक मिनट तक इसको हल्के आंच पे ही
एक मिनट पूरे हो जाने के बाद से ये देखिए सभी वेजिटेबल्स अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हमें सोया चंक्स को ऐड कर देना है। सोया चंक्स डालने के बाद से हम मीडियम फ्लेम पे इसको थोड़ी देर तक पकाएं ताकि ये चंक्स जो है मसालों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और पक जाए। तो ये रेसिपी बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके बताइएगा और एक बार ये सोया चिली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऊपर से आप क्या कीजिएगा, बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डाल दीजिएगा जिससे टेस्ट और बढ़ जाता है। तो हमारी रेसिपी बनके तैयार हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेना है। आप इसको इवनिंग स्नैक्स में भी खा सकते हैं क्योंकि मैंने इसको ड्राई बनाया है। तो ये रहा डिलीशियस सोया चिली जो कि मेरे घर में सभी को बहुत पसंद आता है। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट कीजिएगा, प्लीज़ मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो ये रही डिलीशियस सी सोया चिली की रेसिपी। तो मैं तो चली खाने, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.